हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? मेरी छोटी सी बगिया में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज जो मैं ये वीडियो लेकर के आई हूँ, इसमें आज आपको मैं बताने वाली हूँ कि पेरेनियल प्लांट्स जो कि साल भर आपको फूल देते हैं और जो इंडोर प्लांट्स हैं या आउटडोर प्लांट्स हैं, जिस भी तरीके के पेरेनियल प्लांट्स हैं, उन सबसे रिलेटेड ये वीडियो है कि तो विंटर में कैसे इनकी केयर करनी है। जैसे बोगनवेलिया साल भर फूल देता है, बस बस कुछ ही केयर टिप्स आपको फॉलो करने होते हैं और बहुत सारे ऐसे प्लांट्स मैं आपको वीडियो में भी दिखाऊँगी। तो जितने भी मैं प्लांट्स वीडियो में दिखा रही हूँ ना, मैं सबके अलग अलग अगर नाम नहीं ले पाऊँ तो आप समझ जाइएगा कि ये भी पेरेनियल प्लांट है और इसकी भी आपको केयर इसी तरीके से करनी है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन और पर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मेरी जितनी भी वीडियो की नोटिफिकेशन होगी वो आप तक डायरेक्टली पहुँच सकेगी और आप मेरे वीडियो को सबसे पहले देख पाएँगे। तो फ्रेंड्स, पेरेनियल प्लांट जो कि साल भर आपके गार्डन में फूल देते रहते हैं या लीफी प्लांट होते हैं या इंडोर आउटडोर प्लांट होते हैं, जिस भी तरीके के प्लांट होते हैं वो अभी विंटर में थोड़ा स्ट्रेस में चले जाते हैं। दिसंबर और जनवरी उनके लिए थोड़ा डिफिकल्ट होता है, लेकिन वो कुछ नहीं होता है उन प्लांट्स को, वो बस थोड़े से सो जाते हैं क्योंकि वो थोड़ी सी ठंड को सहन नहीं कर पाते हैं। प्लांट चाहे ज़्यादा ठंड हो चाहे ज़्यादा गर्मी हो, दोनों चीज़ों को सहन नहीं कर पाते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप उनको उठा करके शेड में रख दें ताकि उनके ऊपर ठंडा ना लगे, ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। आपको सिर्फ कुछ ही टिप्स फॉलो करने हैं। तो देखिए, जो प्लांट सबसे ज़्यादा पत्तियां येलो कर रहा है या उसकी पत्तियां बहुत ज़्यादा येलो हो रही है तो आप उसमें एप्सम सॉल्ट दे सकते हैं। क्यों? अगर उसमें कलियां बन रही है तो ध्यान रखिए एप्सम सॉल्ट हिसाब से ही दीजिएगा, जो भी रेशियो होता है उस हिसाब से ही आपको एप्सम सॉल्ट का अप्लाई करना है। वहाँ वो थोड़ी लीव्स ग्रीन रखेगा और उसको वेदर से लड़ने की भी ताकत मिलेगी। लेकिन जो नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइजर है वो अभी आप इनके ऊपर ज़्यादा अप्लाई मत कीजिएगा, लेकिन हाँ थोड़ा रेशो बढ़ा दीजिए, थोड़ा टाइम बढ़ा दीजिए। पंद्रह दिन में एक बार ही अब पेरेनियल प्लांट्स में फर्टिलाइजर दीजिएगा। विंटर प्लांट्स की बात अलग है, वो तो अभी अच्छे से ग्रो होंगे, लेकिन जो पेरेनियल प्लांट्स होते हैं इनको थोड़ा वार्म वेदर चाहिए। ज़्यादा वार्म वेदर भी नहीं, एकदम समर की बात नहीं कर रही हूँ मैं, लेकिन जो वार्म वेदर होता है ना, जो थर्टी डिग्री टेम्परेचर से लेके फोर्टी डिग्री या फोर्टी फाइव तक में भी ये लोग फ्लावरिंग करते हैं, जैसे कि गुड़हल है, हाइबिस्कस है, और यहाँ पर मैं आपको बताऊंगी मिनी चांदनी है, इन सब की येलो थोड़ी सी लीव्स हो रही हैं। तो या तो ओवर फर्टिलाइजर जब नाइट्रोजन का भी ज़्यादा हम यूज़ कर लेते हैं, क्योंकि मैं अधिकतर अपने वीडियोस में कहती हूँ सात दिन में फर्टिलाइज़र दीजिएगा, लेकिन अभी जो दिसंबर जनवरी आ रहा है तो पेरेनियल प्लांट में आपको फर्टिलाइज़र कम से कम पंद्रह दिन में एक बार देना है, वो भी नाइट्रोजन वाला। एप्सम सॉल्ट महीने में एक बार अगर आपने अभी तक नहीं दिया है तो दे दीजिए।
थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि ये प्लांट डॉर्मेंट हुए हैं, लेकिन पूरी तरह डॉर्मेंट नहीं हुए हैं। बहुत से प्लांट्स ऐसे होते हैं जो पूरी तरह डॉर्मेंट हो जाते हैं, जैसे इंडोर प्लांट्स हैं, वो पूरी तरह डॉर्मेंट हो चुके हैं। वो अपने आप को उन्होंने रोक लिया है ग्रोथ के लिए। यहाँ पर देखिए नाग चंपा भी येलो हो रहा है। तो कुछ नहीं है, सीज़न का असर है। आप इनको ये मत समझिएगा कि नए पत्ते नहीं आ रहे हैं, पत्तियाँ मुरझा रही हैं, पीली होके गिर रही हैं, इसका मतलब ये मर रहा है। नहीं, ये अभी सो रहा है, आप इसे सोने दीजिए। यहाँ पर मिनी चांदनी की भी कुछ ऐसी ही येलो कंडीशन हो रही है तो ये ज़्यादा ठंडे की वजह से होता है, ज़्यादा ठंडे मौसम की वजह से होता है। अपराजिता का प्लांट भी आपका थोड़ा इसी तरीके से स्ट्रेस में होगा। यहाँ पर देखिए इग्जोरा भी, तो फर्टिलाइजर पे ध्यान दीजिए। दूसरा वाटरिंग पर ध्यान दीजिएगा। ओवर वाटरिंग आपको अपने प्लांट में नहीं करनी है। ओवर वाटरिंग करने से भी प्लांट खराब हो सकता है। और फ्रेंड्स, वाटरिंग करते समय ध्यान रखें, एक इंच मिट्टी सूखी हो तभी प्लांट में पानी दें। देखिए नीचे नीचे से इस तरीके से पत्तियाँ ड्रॉप्स होने लगी हैं और सिर्फ ऊपर ऊपर रह गई हैं। तो फ्रेंड्स, आप इनकी कटिंग भी लगा सकते हैं, इन्हें प्रोपागेट कर लीजिए, ये अभी आसानी से प्रोपागेट हो जाएँगे, लेकिन फुल्ली शेड में इन्हें प्रोपागेट कीजिएगा। ठंडक इनको लगनी नहीं चाहिए, यानी कि ऊपर से जो ओस वाली ठंडक होती है रात की, वो नहीं लगनी चाहिए। यहाँ पर टिकोमा भी थोड़ा स्ट्रेस में है, तो विंटर में ये जो मैं प्लांट्स दिखा रही हूँ थोड़े स्ट्रेस में चले जाते हैं, तो वाटरिंग पर ध्यान दीजिए। आप इन्हें जो सन लविंग प्लांट है ना, उनको बिल्कुल भी शेड में मत लीजिएगा। ऐसा नहीं कि मैं कह रही हूँ कि इसकी केयर कीजिए, केयर कीजिए, केयर कीजिए के चक्कर में आप कहीं अपने प्लांट को शेड में न रख लें, और शेड में रखने की वजह से प्लांट खराब हो जाएगा। धूप इन्हें चाहिए क्योंकि ये धूप में रखने वाले प्लांट है। यहाँ पर पॉनीटेल देखिए, ये भी सन लविंग प्लांट है, तो पॉनीटेल के भी ये जो न्यू लीव्स हैं वो येलो होने लगी हैं। तो ये सब ठंडक का असर है। रात की ठंडक जब बढ़ जाती है तो प्लांट इस तरीके से जो पेरेनियल प्लांट होते हैं वो सिम्टम्स दिखाते हैं। और जितने भी पेरेनियल प्लांट्स हैं जो आपको सिर्फ ज़्यादा गर्मी और ज़्यादा ठंड में फल और फूल नहीं देते हैं और बाकी सब सीज़न में आपको फल और फूल देते हैं और अच्छे से आपके गार्डन में खिलखिलाते रहते हैं, चलते रहते हैं, उनका आप थोड़ा सा ध्यान रखिए। इसी तरीके से आप इंडोर प्लांट्स को शेड में रख सकते हैं। इंडोर प्लांट तो होते ही शेड में रखने के लिए है, जैसे मनी प्लांट वगैरह, इनको शेड में रख लीजिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। चाहे कोई सा भी मनी प्लांट है आपके पास, उसे शेड में रख लीजिए, उसके ऊपर रात की ओस नहीं गिरनी चाहिए। अगर पेरेनियल प्लांट्स की केयर और किस तरीके से कर सकते हैं आप ये पूछना चाहते हैं, आपके मन में कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। I hope आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन और पे प्रेस कीजिए जिससे मेरी वीडियो की जितनी भी नोटिफिकेशन है वो आप तक डायरेक्टली पहुंच पाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा।